तो हेलो गाइस, सब सबका स्वागत है फिर से एक और नए वीडियो में। तो आज हम फिर से खेलने वाले हैं Evocreo. तो जैसा तुम लोग ने पिछले एपिसोड में देखा था, पिछले एपिसोड में हम लोग ने आ गए थे, मतलब फाइनली इलेक्ट्रो मेट्रो में हम लोग पहुंच गए थे। और इलेक्ट्रो मेट्रो में मैं पिछले एपिसोड में मतलब लास्ट के टाइम पे उसको ढूंढ रहा था, क्या बोलते हैं, स्किल, जो I think so skill rememberer होता है, जिससे अपन अपने जो ईवोकर हैं उसका स्किल वापस मतलब पुराना वाला जो नहीं सीखा है वो रिमेंबर करा पाएँ। तो या उसको ढूंढ रहे थे। उसके बाद फिर मैंने एंड कर दिया था, मेरे को वो मिला नहीं था। तो उसके बाद मैंने फाइनली ऑफलाइन उसको ढूंढा और वो मेरे को मिल भी गया। बट वो मेरे को एक बात बता रहा था, रुको मैं तुमको दिखाता हूँ वो स्किल रिमेंबर कहाँ है जो मतलब स्किल याद दिलाता है तुम्हारे नेक्सोमोन के। तो यहाँ लिखा है welcome to Evocrew tutorial tutor house. और उसने कहा था ट्यूटर के पास जाओगे तो ही मतलब वो तुम्हारे, अ, मतलब क्रू का एबिलिटी याद दिलाएगा। तो hello there, you travelled all this way to a witness of my amazing cooking abilities. Okay, तो तुम इतने दूर आए हो मेरे क्या बोलते हैं बढ़िया खाने के एबिलिटीज़ के बारे में जानने। I kid I kid I can teach your crew any previous moves. Okay, तो मैं तुम्हारे क्रू को कुछ भी मतलब पुराना मूव सिखा सकता हूँ। मतलब इसके कहने का मतलब जो मैंने बताया कि ये ट्यूटर है, जो पिछला एपिसोड देखा होगा उसको पता होगा कि ट्यूटर का काम क्या होता है इसमें। और या टैलेंट्स भी सिखा सकता है and abilities they miss while levelling up, और जो लोग लेवल अप करते टाइम भूल मिस कर दिए थे। Sorry Steppod has no new moves, talents are abilities to learn. Okay, तो ये मेरा जो स्टेपपोड है और ग्रास टाइप वाला बंदा, तो इसके पास कोई मूव वूव है नहीं मतलब सीखने के लिए। तो या मतलब I think so मैंने इसको सारे मूव सिखाए हैं, because मैंने इसको 5 लेवल से इवॉल्व किया है, तो मैंने इसका एक भी मूव ऐसा नहीं कहते हैं कि जो मैंने इसको सिखाया नहीं है। तो या come back soon maybe some food next time. Okay, तो बोल रहा है कि दोबारा आना कब बाद में खाना खाएंगे साथ में। ठीक है अंकल, खाना तो खा लेंगे। तो या तो ये अंकल कैसे काम करता है, मतलब तुम लोग को अपने क्रू का मूव रिमेंबर कराना होगा, मतलब कोई स्किल होगा जो पावर वावर जो वो भूल गया होगा, तुम गलती से नहीं कर पाए होगे, डायरेक्टली उसको लेवल अप कर दिए होगे, इवॉल्व कर दिए होगे, तो उसको तुम लोग को क्या करना पड़ेगा, सिंपल सी मतलब जिस भी क्रू को तुमको स्किल सिखाना है या लर्न कराना है पुराना वाला, तो उसको तुम्हें फर्स्ट पे रखना पड़ेगा। जैसे मैंने स्टेम पॉड को रखा है, तो ये स्टेम पॉड की बात कर रहे हैं। अब किसी भी दूसरे क्रू को रखोगे तो वो उसकी बात करेगा। तो या सो <clears throat> ये मेरे को मिल गया था। उसके बाद फिर मैंने कुछ खास ज़्यादा किया नहीं है और मैंने थोड़ा सा लेवल अप किया है, तो मैं थोड़ा तुम लोगों को दिखा दूं कि मेरे लेवल में क्या फ़र्क है। तो मैंने फाइनली इसको इवॉल्व भी कर दिया, अ, जो मैंने कहा था तुम लोग को इवॉल्व करने के लिए एयर टाइप में, तो मैंने इसको फाइनली एयर टाइप में इवॉल्व कर दिया। बहुत ज़्यादा टाइम लग गया बट फाइनली ये इवॉल्व हो गया। और इसका नाम, अ, रेंगी फर है, जो भी अजीब सा नाम है बट ठीक है। उसके बाद फिर हमारे ये सांप का बच्चा, इसको मैंने कुछ खास लेवल अप नहीं किया, मेरे को इसको वाटर टाइप में इवॉल्व करना है बट अभी ये इवॉल्व नहीं हो रहा है। मतलब 33 लेवल का कर दिया हूँ, बस मेरे को इसका वाटर टाइप का जो इफेक्ट है वो बढ़ाना है, जो मेरा सबसे ज़्यादा अभी फ़िलहाल के लिए वाटर टाइप का, क्योंकि मैं वाटर टाइप मूव्स यूज कर रहा हूँ, जिससे मेरा फटाफट वाटर एबिलिटी बढ़े और ये वाटर में इवॉल्व हो। तो या तो मैं इसको वाटर टाइप में इवॉल्व करूँगा अपने नाजा को।
ओके, और ये तो अपना फर्नेस है, इसका थर्टी सिक्स लेवल मैंने कर दिया है, बट अभी तक इसने कोई अल्टीमेट मूव नहीं सिखाया। I don't know ये क्यों नहीं सीख रहा है, I think और आगे सीखेगा। और इसको तो तुम लोग पिछले एपिसोड में देखे थे, ये इवॉल्व हो गया था मतलब यार, तो इसका भी मैंने थोड़ा लेवल अप किया, ट्वेंटी नाइन लेवल का है, मतलब ज़्यादा कुछ खास नहीं है, बट मैंने थोड़े बहुत जो इवॉल्व नहीं किए थे, जैसे रेंजर को मैंने इवॉल्व कर दिया उसको एयर टाइप में फाइनली, जैसा मैंने तुम लोग को वादा किया था। तो या सो अभी आज के एपिसोड में हम लोग क्या करने वाले हैं, आज के एपिसोड में हम लोग पूरा की पूरा इलेक्ट्रो मेट्रो एक्सप्लोर करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि यहाँ हमारे डैड के बारे में कोई जानकारी मिलेगी या जो वो क्या बोलते हैं सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन थी उसके बारे में जानकारी मिलेगी। मतलब यही करने वाले हैं, देखते हैं कि हमको क्या जानकारी मिल सकती है या नहीं मिलेगी, वो तो फिर आगे ही पता चलेगा। तो या एक्सप्लोरेशन चलो चालू करते हैं। तो सबसे पहले क्या new exhibition seal latest research of prime crew. Okay, तो यहाँ मतलब ये कोई रिसर्च सेंटर है, म्यूज़ियम है। ओके, तो यहाँ हम लोगों को काफ़ी लेटेस्ट चीज़ें देखने को मिल सकती हैं, क्या-क्या मतलब इस गेम में है और क्या-क्या एंशिएंट टाइम में था। और I think so इसके बहाने मतलब म्यूज़ियम में लेजेंडरीज के कहानियाँ भी होती हैं, तो हमें थोड़ी कहानियाँ भी पता चल सकती हैं। अब प्रिंटिंग डिसेंटिंग क्या एसेंस ऑफ ईवोकर। ओके, तो ये ईवोकर का एसेंस है। एसेंस मतलब कहें तो काइंड ऑफ डीएनए है जो प्रिंट किया हुआ है दीवार पे। I don't know ये क्यों प्रिंट किए हैं, बट ठीक है। ओके, तो ये काइंड ऑफ कोई तलवार है, an Alphatite sword that was a क्या regal style about it. Expert says that he was used by क्या Alphatite king to fight a crew during the prime war. Okay, तो ये अल्फाटाइट स्वॉर्ड है, मतलब ऑफ कोर्स तुम लोग को समझ ही आ गया होगा। तो या इसको मतलब ये रे, रे, रेगल स्टाइल स्वॉर्ड है, मतलब इसका डिजाइन रेगल टाइप है। I don't know regal type क्या होता है, बट ठीक है। तो इसको जो कि इन लोग का किंग अल्फाटाइट था उसने इसको यूज किया था मतलब वॉर को ख़त्म करने में, जो प्राइम वॉर इन लोग का चालू था बहुत टाइम पहले। तो या सो इतना ही लिखा है, बस कुछ खास नहीं है। ओके, तो ये क्या है, अल्फाटाइट फोकस क्या स्पेटेर, it's a believe that क्या Alphatites use this spectre to tame crew. Okay, तो ये काइंड ऑफ कहें तो मतलब क्या कहते हैं, जैसे होता है ना, I think so गांव में होता है ऐसा मछली वछली पकड़ने के टाइप होता है जिससे मछली पकड़ सकते हैं, मतलब उसके सिर पे मारोगे तो रुके रहते हैं। तो ये ऐसा टाइप का मतलब काइंड ऑफ भाला वाला बनाए थे ऐसा कि शुरू किसी भी मतलब क्रू को पकड़ पाए। तो इसको सबसे पहला यूज किया था अल्फाटाइट ने, जो किंग था और जिसने मतलब नेक्सोमोन की खोज की थी, मतलब सॉरी नेक्सोमोन बोल रहा हूँ, ईवोकर की खोज की थी। तो उसने इसका यूज किया था सबसे पहला मतलब क्रू टीम करने के लिए। ओके, ओ ये तो अपने इसका फ़ोटो है ना, क्या स्टैम्प स्टैम्पॉड का।
ये लौंडे एंसेंट है क्या? I don't know, मतलब फ़ोटो छपा तो हो सकते हैं। This table has a small क्या interest inscription about the prime wars. Okay, तो इस टैबलेट में मतलब थोड़ी सी जानकारी है प्राइम वॉर के बारे में। The Mal have destroyed our village and have destroyed any of the crews that follow us. Okay, तो माल नाम का कोई बंदा I think या कुछ चीज़ था जिसने मतलब इन लोग का गांव तबाह कर दिया और साथ में जो क्रू इन लोग की मदद करते थे उनको भी ख़त्म कर दिया। मतलब या if you don't get out they will be destroy us all. Okay, तो हम लोग वहाँ से नहीं निकले तो वो हमें भी ख़त्म कर देंगे। तो I know ये माल का बंदा क्या है ये पता नहीं, बट ठीक है। The Mal must refer to crew that we are attacking that alpha क्या? ओके, तो माल जो क्रू का रिफर मतलब यूज कर रहा है वो अल्फा टाइट के ऊपर अटैक करना चाहता है। ओके, तो क्यों करना चाहता भाई? अल्फा टाइट ने क्या बिगाड़ा था मतलब? या ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ये क्या है? माइजन, what a mystery. Okay, तो माइजन इसका नाम है। I think so ये कोई लेजेंडरी ईवकर है मेरे को जहाँ तक लगता है, और इन लोग भी I think so legendary हैं। The only way to इसका स्पॉट क्या सीकर्न, अरे सीकर्न, अरे ये वो है ना क्या इस क्या बोलते हैं आ, क्या स्टोपेड के साथ वो जो मिलता है वो कछुए वाला, या to make your way over the water surf up. Okay, तो इसके मदद से हम लोग पानी के ऊपर तैर सकते हैं, ठीक है। ओके, टेरनाडो हैज़ अ क्या है थिक स्कल। ओके, तो ये टेरनाडो है जो भी इसका मतलब खोपड़िया बहुत ज़्यादा मजबूत है, मतलब या would not be a affair to a charge at you make eye contact. Okay, तो मतलब इसके साथ तुम आंखों में आंखें मिला के देखोगे तो तुम्हारी ये वाट लगा देगा, यही सिंपल सी बात कहना चाहता है। ठीक है भाई साहब, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग मतलब या सो चलो आगे देखते हैं और कुछ अपने को जानकारी मिल सकती है इस म्यूजियम में कि नहीं। The write on the tablet this क्या स्क्रैच स्क्रैचेस ऑफ। ओके, तो ये टैबलेट पे जो लिखा है वो मतलब निशानों से भरा हुआ है। I thought it's look like क्या ऑथर is called क्या क्यू ये। ओके, तो मतलब ये जो लिखा है उसको ऑथर क्यू यह कहता है, पता नहीं ये क्या कहता है, बट क्यों कहता है ये तो बता दिए होते। तो ये फॉसल है क्या? दिस क्या rudimentary potter was use by early human to summon crew. Okay, तो ये सबसे पहला ईवो कर ट्रैप है जिसके मदद से सबसे पहला ईवो कर पकड़ा गया था और समन किया गया था, ठीक है। ये सब बियर क्या स्ट्रिंग। ओके, तो ये भालू का मतलब जो होता है ना गले में बांधते हैं, तो ये वो है। तो क्या रिमेम्बल रिमेम्बलेंस टू अल्फाटाइट पोर्ट्स। ओके, तो ये मतलब I think so alpha tide जो किंग था इन लोग का, जैसा तुम लोग को मतलब पता ही होगा, जिसने मेरा पुराना एपिसोड देखा होगा उसमें मैंने बताया था अल्फा टाइट के बारे में। मतलब एक स्टोन मिला था अपने को, उसमें बताया गया था कि सबसे पहला ईवो कर वही था, मतलब सबसे पहला ईवो क्रू जो भी कहते हैं जो टेमर होता है, तो सबसे पहला टेमर वही था।
तो उसने मतलब वो अभी भाला तुम लोगों ने देखा, तो भाले की मदद से मतलब सबसे पहला नेक्सोमोन पकड़ा, नेक्सोमोन बोल रहा सॉरी यार, नेक्सोमोन की आदत है। तो इवोकर पकड़ा, तो इवोकर पकड़ने के बाद मतलब इसके मदद से ये उसको यूज करता था। तो I think so ये काइंड ऑफ गले का पट्टा कह सकते हैं, जैसे अपने डॉग्स को अपन पहनाते हैं या। Okay, the pristine Alphatite ports, it's a believed that Alphatite use to क्या पोर्ट्स टू ट्रांसपोर्ट। क्या अल्फाटाइट इस चीज़ का यूज करता था ट्रांसपोर्ट के लिए? मतलब पहले टाइम पे टेलीपोर्ट था, पता नहीं भाई साहब। आ, आ, क्या alpha there are ports to transport not just crew but other Alphatites and item as well. Okay, तो ये सिर्फ क्रू को ही नहीं ट्रांसफ़र करता था, मतलब अल्फाटाइट को और उसके साथ जो थोड़े बहुत सामान होते थे वो भी मतलब टेलीपोर्ट हो जाते थे। ओके, तो ये काइंड ऑफ जो अभी आपने मतलब बाहर पोर्टल लगा हुआ है तो ये उसी का ही काम करता है। ओके, तो म्यूजियम में अपने को ज़्यादा तो नहीं पता चला, काइंड ऑफ मतलब हमारे डैड के बारे में नहीं पता चला, बट इसका सबसे पहला जो टेमर था अल्फा टाइट, जो किंग था इन लोग का, उसके बारे में पता चला। तो यह कह सकते हैं काइंड ऑफ थोड़ा बहुत इंटरेस्टिंग है, because history जानना काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होता है। Zenith school where the best क्या brightest go to become a top evokers. ओ भाई साहब, तो ये जेनिथ स्कूल है, मतलब जेनिथ का, तो यहाँ सारे के सारे बंदे आते हैं, पढ़ते हैं बेस्ट इवोकर बनने के लिए। ओके, तो मैं भी चलता हूँ। वैसे मैंने अंकल से बात नहीं किया, एक बार थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। This is Zenith school, हाँ वो तो हमको पता है, बाहर बोर्ड पे ही पढ़ लिया था। Home of the best and brightest क्या aspiring evokers in the all of Zenith. Okay, तो ये ऐसा मतलब सबसे बेस्ट जगह है जहाँ तुम्हें सबसे बेस्ट इवोकर मिलेंगे पूरे जेनिथ में। What the heck, तो I think so ये पूरे जेनिथ में सबसे बड़ा स्कूल यही है। मतलब ये कह रहा है जेनिथ, तो पूरे मैप को मिला के उसको जेनिथ कहेंगे ना। ओके, तो what was that combination again. Okay, तो वो कॉम्बिनेशन आखिर है क्या भाई, कौन से कॉम्बिनेशन की बात कर रही है वो तो बता दे। Was it's a seven minus one minus eight are six minus two minus two one minus one minus, क्या ये कहना चाहती क्या है, I don't know कहना क्या चाहती है। I think so ये बेचारी मैथ्स से परेशान है, रियल लाइफ में भी आप उन मैथ्स से परेशान होते हैं, पता नहीं क्यों मैथ्स इतना ज़्यादा खतरनाक होता है, बट ठीक है। I am late, I am late for a very important date. What the heck, क्या डायलॉग मारा यार, मतलब क्या खतरनाक डायलॉग था। बोलता है कि मैं लेट हो रहा हूँ, लेट हो रहा हूँ, बट बहुत मतलब क्या बोलते हैं इंपॉर्टेंट डेट के लिए। भाई साहब लौंडिया पटा रखा है, क्या बात है, हमारी ज़िंदगी बर्बाद है। ओके, Well at laces for one of my classes. Okay ठीक है। वॉच योर सेल्फ, ओके तो अपने आप को देखो। मैं क्यों देखूं अपने आप को, वजह तो बता दो। दस किड्स आर क्या टुमारो इवोकिंग मास्टर्स। ओके तो ये बच्चे जो हैं वो आने वाले कल के इवोकिंग मास्टर बनेंगे। वह है भाई साहब मेरी बेइज्जती कर दिया, मैं भी बन सकता हूँ भाई, क्या हुआ मैं स्कूल में पढ़ा नहीं तो क्या हुआ, मतलब ये अपने डैड के खोज में निकला हूँ, बेचारा एक फार्मर हूँ तो क्या बच्चे की जान लेगा। Pay attention everyone. Okay तो सब लोग ध्यान से सुनो। There are nine crews element type. Okay तो यहाँ नौ क्रू के एलिमेंट टाइप्स होते हैं, मेरे को लगा था आठ ही होते हैं, नौ कैसे, जरा हमको भी बताओ। There are fire water earth. Okay fire water earth तीन हो गया। एयर नेचर और electric. Nature nature I think हाँ grass type, grass type nature. Okay electric light dark and normal. ये लाइट और डार्क थोड़ा अजीब है, मतलब एक ही टाइप होना चाहिए था ना, या तो डार्क या तो लाइट होना चाहिए था, बट ठीक है। ओके तो इसमें एट टाइप के एलिमेंट्स होते हैं, समझ गया। इस type has a strength and weakness expert for the normal type. Okay तो हर टाइप के पास एक ना एक मतलब आ, मतलब पावरफुल ताकत होती है, मतलब दम भी होता है और एक तुम्हारे उसी के टाइम वीकनेस भी होता है, मतलब कमजोरी भी होता है। मतलब कह सकते हैं जो टाइप वाले नेक्सोमोन ईवोकर्स होते हैं। यार नेक्सोमोना बोलने की आदत क्यों है मेरी, पता नहीं क्यों, बट ठीक है। सो जो स्ट्रेंथ वाले ईवो का मतलब जो ईवोकर के टाइप्स होते हैं, तो मतलब बहुत सारे टाइप्स में मतलब उन लोग पावरफुल होते हैं, बहुत टाइप के सामने लोग पावरफुल नहीं होते, कमज़ोर भी होते हैं। For the normal type which has no strength or weak क्या वीकनेस। तो नॉर्मल टाइप जो होते हैं उनके पास ना ही ताकत होती है ना ही कमज़ोरी होती है। ओके तब तो भाई नॉर्मल टाइप बेकार भी हैं और नहीं भी हैं, मतलब कह सकते हैं उनके पास कमज़ोरी नहीं है तो उन्हें आ, मतलब हराने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा, बट उन लोग के पास ताकत भी नहीं है कि वो सामने वाले को हरा पाएँ। ओके ठीक है सर, थैंक यू सर, मतलब यह हमको इतनी जानकारी देने के लिए। ओके तो ये प्रोफेसर अन्ना आई थिंक मैथ्स सिखा रहे हैं। क्या लियोरी जिकेंस वह द है कि क्या बोलना चाहता भाई, ठीक है मत बोल भाई, कुछ नहीं बोलना चाहता। ओके सो आगे निकलते हैं और देखते हैं और अगला क्लास में क्या पढ़ाई चल रहा है। ओ ये क्लास मॉनिटर है क्या सामने खड़ी है? एवरीवन सब हु तू, वो द है कि क्या कहना चाहती है। Welcome to art and anime club, what the heck, wanna geek out with us. हाँ कह सकते हैं मैं मैं तुम्हारे क्लब में ज्वाइन होना चाहता हूँ, बट बता दो कहाँ होना है। बट ठीक है पहले इन सर से बात कर लेते हैं। मिस्टर वेलडॉन, Do you bite your thumbs at me? कहना क्या चाहता भाई, क्या तुम अपनी उंगलियां चबाओगे मेरे सामने? ये क्या बोल रहा है भाई, मतलब या हैव एट दस, ओके तो तुम उसे खा लो। आई विल टीच यू ना क्या स्नेकर पिन स्टाइल। ओके तो ये स्नेकर पिन स्टाइल है भाई सभी, क्या स्टाइल था भाई। मैं, मैं जा रहा हूँ भाई, ये पागल वागल है भाई, भाई मैं निकल ले रहा हूँ भाई। वो सर पागल वागल लग रहा है, उसका मानसिक संतुलन हिल चुका है, उसको हॉस्पिटल हॉस्पिटल ले जाना पड़ेगा। मैं इधर से निकल लेता हूँ, सबसे बेस्ट रहेगा। और देखते हैं हमें आगे क्या देखने को मिल सकता है। मतलब ये स्कूल ही काफ़ी बड़ा है, तो या इधर अभी और भी जानकारी हमें मिल सकती है। ये सीढ़ी के ऊपर जा सकते हैं? ओके नहीं जा सकते। तो आई थिंक सो ये स्कूल इतना ही है, मतलब यह सीढ़ी के ऊपर नहीं जा सकते तो आई थिंक सो इतना ही है। सो अब अपन कहाँ जा सकते हैं, मतलब हमारे डैड की जानकारी हमें चाहिए और अभी तक हमें डैड की जानकारी, मतलब इस कैरेक्टर के बंदे की डैड की जानकारी के जगह सारे बकवास जानकारियाँ मिल चुकी हैं और यहाँ हमें कुछ खतरनाक इन्फॉर्मेशन भी नहीं मिला है। तो या सो ये आई थिंक सो ईवो को, मतलब यहाँ अपन आई थिंक हीलिंग वीलिंग कर पाएंगे, तो पहले हीलिंग कर लेते हैं, मतलब इनकेस कभी गलती से मर गए अपन तो या यहाँ आ जाएंगे। ओके तो हीलिंग करके हो गया। तो अब चलो क्या करते हैं, इधर हम लोग उसका क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रो मेट्रो का टूर्नामेंट एरिया ढूंढते हैं, क्या पता अपने को मिल जाए और क्या पता नहीं भी मिले। इलेक्ट्रो मेट्रो पार्क, ओ पार्क, ओ भाई साहब ठीक है, क्या चल रहा है aunty? The park is a cleanest area in Electro Metro. Okay तो जो इन लोग का पार्क है वो सबसे ज़्यादा क्लीन और सुंदर एरिया है इलेक्ट्रो मेट्रो में। ओके बट पार्क है कहाँ, ये तो बता दिए होते, मतलब इस, इस जंगल को तुम पार्क कहते हो, इधर झूला वूला कुछ नहीं है बट ठीक है। ओ फ्लक्स लिंक, ये कैसा लिंक है, अजीब है, मतलब अपने को लिंक मिलता है तो आप लिंक से मतलब वो पकड़ सकते हैं क्रू, बट ये फ्लक्स लिंक क्या करता है? आई थिंक सो कोई स्पेशल टाइप पकड़ने के लिए होगा। ओके तो ये अजीब सा अंकल कुछ खतरनाक ही लग रहा है। नहीं क्या जन जन जो I am Electro Metro Reds. Okay तो ये रेड है, मतलब जिम लीडर है। If you have no beaten the arena then I can't really accept your challenge. Okay भाई साहब अपने को रेड भी मिल गया। ओके तो अब हमें जाना है इलेक्ट्रो मेट्रो के एरिना को हराना है और फिर रेड को धूल चटाना है और फाइनली जिम बैज उठाना है। ओके तो यहाँ क्या पड़ा है, मिनिमा वेला, ये क्या होता है? वेला वेला होगा क्या पता, क्या बोलना चाहते हैं इन लोग, मतलब इन लोग का नाम काफ़ी ज़्यादा अजीबो गरीब है। सो या ओके तो हमें ये कहाँ मिल सकता है टूर्नामेंट एरिया, मतलब अभी तक हमको रेड तक मिल गया बट ये टूर्नामेंट एरिना नहीं मिला। ओ क्या बाहर होगा क्या टूर्नामेंट? वी पार्टिसिपेट क्या participate here every day. Okay तो हम यहाँ हमेशा पार्टिसिपेट करते हैं, बट किस लिए? One day we able to challenge the local arena. Okay तो एक दिन हम लोग लोकल एरिना में चैलेंज करेंगे, मतलब आई थिंक सो इन लोग काइंड ऑफ ट्रेनिंग कर रहे हैं। ओके ट्रेनिंग करो लौंडो, मतलब तुम लोग को ट्रेनिंग की ज़रूरत है, मुझे नहीं। ये क्या है, क्या बोटा वेल, I don't know क्या काम आएगा भाई साहब, बट ठीक है फ्री का माल मिल रहा है तो रख लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके सो आपने को इधर तो कोई एरिया एरिना नहीं मिला, आ, इसमें तो एंटर ही नहीं कर सकते, तो आई थिंक सो इसके नीचे हो सकता है, आई थिंक सो। मतलब या ये घर तो मैं पिछले एपिसोड में ही चेक कर लिया था, तो इसलिए मैं इसको नहीं चेक कर रहा हूँ। Okay so right hand side में ये क्या होलो, ये कोई हाला ऑफिस वदा है कि ये हाला कौन है, पहले ये तो बताओ सही। ओके अंकल तुम ऑफिस के क्या हो? Businessman, welcome to Hala. Thank you welcome करने के लिए। पहले ये बताओ ये हाला का काम क्या होता है। I start this company a several year ago to heal क्या एंड क्या स्ट्रेंथन ईवो क्रू। ओके तो मतलब इन, इन्होंने ये कंपनी बनाया था बहुत मतलब थोड़े साल पहले, मतलब सर्वल मतलब ज़्यादा टाइम नहीं होता आई थिंक सो, थोड़े साल होता है कि वो नेक्सोमोन को हील कर पाएँ और उनकी ताकत बढ़ा पाएँ। Okay we have designed most of the healing item you used. Okay तो इन्होंने जो हम लोग हीलिंग आइटम यूज करते हैं जैसे पोशन वोशन, तो इन्होंने ही डिजाइन किया है। ओके एनीथिंग फ्रॉम क्या सेफ सेफास ड्रॉप। ओके तो सब कुछ लेके बट सेफा ड्रॉप छोड़ के, भाई सेफा ड्रॉप टू क्या अट्रैका strike is a design tested and क्या मैन्युफैक्चर्ड फ्रॉम दस ऑफिस। ओके तो जो सेफा ड्रॉप है ये आर्किक स्ट्राइक नाम का कोई जगह है जिसे आई थिंक सो डिजाइन विजाइन करके बनाया गया है उस ऑफिस में। ओके तो सेफा ड्रॉप तो वह हीलिंग पोशन है ना, तो मतलब इन लोगों ने रिवाइव विवाइव बनाया बट हीलिंग पोशन नहीं बना पाए, ठीक है। बट स्टिल इन लोग मतलब अपनी कंपनी चला रहे हैं तो मतलब कुछ तो बढ़िया होगा ही, तभी तो चला रहे हैं। We are testing some of the latest Hala item. Okay तो इन लोग हाला का जो भी आइटम है वो ट्राई कर रहे हैं और मुझे नहीं लगता इधर मेरे को कोई इन्फॉर्मेशन मिल सकती है बिकॉज या सो देखते हैं फिर भी, मतलब इन्फॉर्मेशन नहीं तो कोई फ्री का माल ही मिल जाए। ओके यहाँ प्रोफेसर है तो यहाँ कुछ तो गड़बड़ घोटाला है तो उससे बात करना ज़रूरी है। जहाँ प्रोफेसर है वहाँ बात करना ज़रूरी है। Colmena scientist. Okay Colmena is a working which Hala on some joint item that should be add our genetic modification process. Okay तो कोलमीना वही है ना ईवल ऑर्गेनाइजेशन के साथ जो काम करती है। मतलब एक बंदे ने बताया था कि जहाँ कोलमीना होती है वहाँ वो ईवल ऑर्गेनाइजेशन भी होती है। Okay you been surprise with the amount of research we need to क्या deliver a single item. Okay तुम बोल रही है कि तुम काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज हो गए होगे मतलब हमारे रिसर्च देख के। काइंड ऑफ कह सकते हैं मतलब इन लोगों ने मोस्ट ऑफ द सारे हीलिंग वीलिंग इन्होंने ही बनाया है तो कह सकते हैं। ओके तो ये आई थिंक सो है इधर इलेक्ट्रो मेट्रो का एरिना जो ऑफकोर्स इलेक्ट्रिक टाइप है बट ओके तो ये नया एरिया इलाका है, अपने को इधर नहीं जाना है। तो क्या करते हैं, चलो चलते हैं एरिना में और क्या करते हैं। सो देखते हैं इलेक्ट्रो मेट्रो का एरिना कैसा है, धमाकेदार बैटल अपने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा वो तो उस एरिना में जाके ही पता चलेगा। ओके तो ये अपने को शायद बता दे। कैप्चर आइटम आर कॉल्ड क्या लिंक्स। ओके तो जो कैप्चर पकड़ने का आइटम है उससे लिंक कहते हैं। देयर आर मोर क्या many different links that have a different advantage when capturing crew. Okay तो इसमें भी बहुत अलग अलग टाइप के क्रू होते हैं, मतलब वो होते हैं लिंक होते हैं जो अलग अलग टाइप के क्रू को पकड़ने में मतलब मदद करते हैं। ओके ठीक है ठीक है। हेलो अंकल, काफ़ी बढ़िया लग रहे हो वैसे। The lights of the electron arena, lights up the city. Okay uncle I think कुछ ज़्यादा ही जोश में है कह सकते हैं। सो यार तो चलो चलते हैं इलेक्ट्रो एरिना में। वैसे मेरे पास कोई मतलब ऐसा क्रू है जो ईजिली इन लोग को हरा पाए? मेरे पास नाजा है, बट नाजा को मेरे को इवॉल्व करना है तो मैं रॉक टाइप मूव्स नहीं यूज कर सकता। कहीं रॉक टाइप यूज किया तो उसका उसका एफिशिएंट मतलब बढ़ जाएगा, और एफिशिएंट बढ़ जाएगा तो नाजा ऑफकोर्स रॉक टाइप में इवॉल्व हो जाएगा और मेरे को रॉक टाइप कोई नहीं चाहिए। तो मैं शायद से स्टेम पोड का यूज करूँगा, मेरे को जहाँ तक लगता है, because stem pod grass type है और वो इलेक्ट्रिक के सामने टिक सकता है। Welcome to electro arena. Okay thank you. You need to pay small fee. Okay ठीक है भाई, थोड़े पैसे के नाम पे दो सौ पचास रुपया लूट रहे हो, ठीक है लूट लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सो या चलो देखते हैं। ओ भाई साहब, इधर का तो पूरा थीम ही चेंज है, मतलब ये काइंड ऑफ पूरा की पूरा मैकेनिकली बना रखे हैं। ओके लौंडे क्या चल रहा है? ओ man I am your biggest fan. ये वही बेवकूफ़ है ना टाकू जो हर बार हम लोग को मिलता है और हम लोग की वाट लगाता है। मतलब या I been following you since you are the beat plant arena. हाँ पता है भाई, तू क्रीपी इंसान है, हमेशा मेरे को फॉलो करते रहता है और मेरी बेइज्जती करने के लिए आ जाता है, पता है पता है, मत बता। I hope we get a match together with the tournament. Okay तो मुझे लगता है कि हम टूर्नामेंट में साथ में शायद मैच लड़ेंगे। ओके तो भाई सब टाकू इधर है तो मतलब अपने को थोड़ा सा बच के रहना पड़ेगा। ये पता नहीं क्यों कुछ ज़्यादा स्ट्रॉन्ग उसके पास क्रू हैं इसलिए। यू डोंट लाइक दैट क्या इम्प्रेसिव। ओके तो तुम इतने भी बढ़िया नहीं दिखते तो मैं क्या करूँ, नहीं दिखता तो तेरी गलती। You better not be match again me or you would not stand a chance. Okay तो बोलता है कि तुम मेरे से भिड़ना नहीं ना तो तुम मेरे सामने चाय कम पानी हो, मतलब मुझसे जीत नहीं पाओगे। ओके ठीक है भाई साहब, नहीं भिड़ेंगे। क्या percent none of the evokers have a link of class, leak of class वह है कहना क्या चाहती थी, मतलब समझ नहीं आया मेरे को उसका बात। ओके uh, क्या space there a match are the shaking. Okay तो इन लोग I think so आपस में लड़ रहे हैं, मतलब ट्रेनिंग कर रहे हैं ऑफकोर्स टूर्नामेंट के लिए। बट आपने को ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं, because अपन इतने पावरफुल हैं कि अपन डायरेक्ट टूर्नामेंट में जा सकते हैं। बट फिर भी आ, हम लोग को थोड़ी बहुत जानकारी लेनी ज़रूरी है, क्या पता हमें कुछ पता चल जाए अपने डैड के बारे में या उस इवल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। Hello dear sir, I live in this city all my life and just started क्या taking a part of Evocrew. Okay, तो मतलब ये अपनी पूरी ज़िंदगी इसी शहर में बिता दिया और अभी मतलब थोड़े टाइम पहले इसने मतलब इवोकर बनने की कोशिश चालू कर दी है। Okay, I easier now than I been ever been to an evoker. Okay, तो ये मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा आसान होता कहीं मैं ईवोकर होता तो। You just need to a crew and strong क्या drive to excel in thought condition. Okay, तो तुम्हें मतलब बस एक ईवोकर चाहिए, मतलब क्रू चाहिए और मतलब एक अच्छा सा दिमाग चाहिए, मतलब हर कंडीशन में क्या करना है क्या नहीं करना, और तुम इजीली ईवोकर बन जाओगे, ऐसा वो कहना चाहते थे uncle. Oh my gosh, I am so excited. Okay, of course मैं भी एक्साइटेड हूँ। Have you ever been a arena क्या बिफोर? ओके, तो तुमने कभी एरिना में लड़ाई किया है? You are the plant arena champion. हाँ, of course. Now I hope I don't get a match against you. ओ भाई साहब क्या बात है, लौंडिया तारीफ कर दी मेरी, thank you लौंडिया, thank you. कभी टाइम मिले तो चलेंगे डेट पे, क्या बोल रहा हूँ मतलब, या छोड़ो। तो इसने कहा मतलब कि तुम काफ़ी ज़्यादा ताकतवर हो, मैंने तुम्हारा मैच देखा था प्लांट एरिना में और तुम चैंपियन हो, तो मैं, मेरा कहीं तुमसे लड़ना हुआ तो मैं तो तुमसे ना लड़ूंगी, मतलब वो यही कहना चाहती है। ओके, तो यहाँ का काफ़ी ज़्यादा छोटा नहीं है एरिना, मतलब लड़ने का स्टेज काफ़ी ज़्यादा छोटा बना है। I think उन लोग का बजट इतना नहीं था क्योंकि बिजली का बिल भी तो उन लोग को भरना पड़ता होगा। ओके, सो चलो इस इससे बात करते हैं जो भी इसको कहते हैं, announcer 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 Maxwell, welcome to arena. Of course भाई मुझे पता है तू सेम डायलॉग मारने वाला है। Go to start your position. Okay, तो स्टार्ट पोजीशन में आ गया सर जी। रेबोन वेस्ट में I follow the rules of evoking one hundred in one, I should dominate this match. Okay, तो बोलता है कि मैंने ईवो करके सारे एक सौ एक मतलब रूल्स याद किए हैं, तो मैं इजीली ये मैच जीत जाऊंगा। भाई रूल्स याद करने से नहीं जीत सकते हैं, तुम्हारे क्रू भी पावरफुल होने चाहिए जो मेरे हैं। There will be a three battle in this crew. हाँ thank you भाई। ओके, तो थ्री टू वन स्टार्ट। तो देखते हैं कि इसके एक सौ एक जो फॉर्मूले हैं ये लगाने वाला है, जो याद करके आया है, कुछ काम आने वाला है हमारे सामने कि नहीं। ओके, तो ये सबसे पहले भेज रहा है वॉर्टे वॉर्टेजगॉन को, क्योंकि ऑफकोर्स ये इलेक्ट्रिक जिम मतलब इलेक्ट्रिक एरिना है तो इलेक्ट्रिक टाइप इन लोग भेजेंगे ही भेजेंगे। सो या तो मैं सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ अपने अल्टीमेट मूव से। या I think so मेरा अल्टीमेट मूव इसके सामने मैसिव ग्रो मतलब स्ट्रांग होना चाहिए, because वो इलेक्ट्रिक टाइप है ऑफकोर्स। या तो मतलब इतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं because red mark नहीं आया, बट नॉर्मल डैमेज हो रहा है, तो ये अपने लिए इतने काफ़ी है। तो लीफ ब्लेड करते हैं, इसका कहानी खलास, लीफ कैनन जो भी कहते हैं इसको। ओके, सो ईजिली आप उनने इसको हरा दिया और अपन ने एचपी भी ले लिया ऑफकोर्स, क्योंकि अपनों हराने के बाद अपने को एचपी मिलती है, पता नहीं ऐसा क्यों होता है, बट स्टैम्पोर्ड ओपी है अपने टीम में सबसे ज़्यादा। ओके सो एक और इलेक्ट्रिक टाइप जिसका नाम है रेबेटिक्स, वैसे काफ़ी कूल है, मतलब या पहले वाला भी कूल था, ये भी कूल है, तो क्या ही बोलना। सो इस पर नॉर्मल अटैक करते हैं, मतलब यार जिससे ये आई थिंक सो स्टन हो जाए। स्टन हो गया, ओके पैरालाइज हो गया, लेट्स गो। तो अब अपना हीलिंग मूव यूज करते हैं, क्योंकि अपने को हील कर लेंगे तो अपना एचपी हमेशा रिकवर होता रहेगा। ये काफ़ी बढ़िया, मतलब अचानक भयानक में उसने कोई ख़तरनाक अटैक कर दिया तो हमारी वाट लग गई, तो इसलिए हीलिंग की ज़रूरत है। इसे रंबल तो हमारे पर इफेक्ट नहीं होगा बिकॉज हम लोग ग्रास टाइप हैं, तो यार नट क्रैकर से इसका काम बन जाना चाहिए। ऑफकोर्स भाई सब बन गया, मतलब यार nut cracker is OP attack भाई सब, क्या ही बोलना। नट क्रैकर अपने मतलब ग्रास टाइप अटैक है और वो ऑफकोर्स मेरे को electric and I think rock type थोड़ा बहुत लग रहा है, I don't know pi, but या ऐसा फील आ रहा है, बट ठीक है। तो फिर से अपन वही यूज करते हैं, मतलब पैरालाइज करने के। वैसे तो ये पैरालाइज है बट या क्या कर सकते हैं, बिकॉज अपने पास कोई और अटैक चार्ज नहीं था, इसलिए दैट्स वाई मैंने उसको इस्तेमाल किया, नहीं तो मैं नहीं करता। ओके तुम्हारे सारे मूव मतलब चार्ज पे थे, इसलिए हम लोग ने मतलब वो नॉर्मल अटैक कर दिया, मतलब स्टम्पोर्ड ने ऑटोमेटिक ही कर दिया। Stampod gain one one hundred in one experience point. What भाई, उसने one hundred in one rule कहा था, तो मैं उतना ही एक्सपीरियंस कैसे पा गया, ये तो अजीब है। मतलब या well I did my best. Okay तो मैंने अपना पूरा मतलब बेस्ट दिया। तीन सौ बाईस रुपया, ओके तो पैसा तो इधर काफ़ी बढ़िया मिल रहा है। I have to study more before my next evoker match. Okay तो बोलता है कि मुझे और पढ़ाई करनी पड़ेगी मेरे नेक्स्ट इवोकर मैच के लिए। ठीक है, नॉट बैड भाई। तो अगले टेमर को बुलाओ, देखा जाए क्या करते हैं। Maxwell king go to your, हाँ भाई सब जा रहा हूँ भाई, अपनी जगह जा रहा हूँ, सेम डायलॉग मारते हो। ओके तो ये टाकू आ गया, टाकू से अपने को बदला भी लेना है, मतलब उसने अपने को कई बार हराया, तो क्या ही बोलना। ओ my gosh Maxwell king is you, हाँ भाई मैं ही हूँ। Did you know that one of the greatest evokers of all time come from Odila town. Okay तो ये बोल रहा है कि मतलब मैं सबसे बेस्ट टेमर हूँ, मतलब इवोकर हूँ अपने टाउन का, जिसका नाम ओडिला टाउन है। तो ये ओडिला टाउन का बंदा है जो अपना बहुत बड़ा पंखा बना घूम रहा है। हाँ of course you did, you from there after all. Okay तो बोलता है कि तुम भी उधर ही से हो। ओके तो हम भी ओडिला टाउन से, मुझे तो नहीं पता था, बट ठीक है अभी इसकी वजह से पता चल गया। स्टूपिड में स्टूपिड में और स्टूपिड स्टूपिड। ओके तो बोलता है बेवकूफ़ मैं, बेवकूफ़ बेवकूफ़, भाई सब क्यों बेवकूफ़ बोल रहा है। Hey can you tell me if my crew look good to you. Okay तो क्या तुम्हें मुझे मुझे बताओगे कहीं मेरा क्रू तुम्हें अच्छा लगा तो।
Announcer this is the second match. Okay तो अपने सेकंड मैच के लिए तैयार हो जाओ, मुझे नहीं पढ़ना, ऑफकोर्स मैं जानता हूँ ये सेम डायलॉग मारेगा इसलिए मैं नहीं पढ़ने वाला। थ्री टू वन और लेट्स गो। तो देखते वाले हैं कि हम टाकू पहले से ज़्यादा लेवल अप हो पाया, मतलब पावरफुल हो पाया कि नहीं हो पाया। बिल्कुल बिकॉज इसने मेरा कपड़ा चोरी किया है, सेम कपड़ा पहनता है, बस बाल का हेयर स्टाइल अलग किया है, मतलब या कह सकते हैं अपना काफ़ी ज़्यादा बड़ा फ़ैन है। ओके तो टाकू अपना क्या फेरेबी निकाला जिससे मेरी वाट लग सकती है। तो मेरे को सबसे पहले अपना क्रू चेंज कर लेना चाहिए। तो मेरे पास कोई वाटर टाइप नहीं है, मेरे को ये तो पता ही नहीं था कि मेरे को वाटर टाइप की भी ज़रूरत पड़ेगी, बट ठीक है। तो क्या कर सकते हैं हम, वाटर टाइप नहीं है तो नाजा को बुलाते हैं। आई थिंक सो नाजा के पास वाटर अटैक है तो जो शायद काम आ जाए, मतलब या सो ठीक है। वो अपना अल्टीमेट मूव मारा बट नहीं लगा, ये काफ़ी बढ़िया बात है। बट इसका वाटर टाइप अटैक है कौन सा? ये तो फिजिकल टाइप है, ये स्पेशल, ओके ये आई थिंक सो इसका वाटर टाइप नहीं, स्पेशल गस्ट एयर टाइप है यार ये तो। तो ये वाटर टाइप मैंने इसका कैसे बढ़ाया था आई डोंट नो, मुझे याद नहीं है। सो, क्या करें, ये थोड़ा कन्फ्यूज़न है मेरे लिए, मतलब वो भी फायर टाइप है, मैं भी, सो ठीक है। तो अल्टीमेट मूव यूज करते हैं, आई थिंक सो उसका काम हो जाता, बट उसने बुला लिया अपने उसको। तो इलेक्ट अपने बिल्ली को बुलाया है, बिल्ली जो इसके दिल्ली से आई है, ऑफकोर्स इसकी मारी जाएगी बिकॉज वो इलेक्ट्रिक टाइप है और मैंने रॉक अटैक किया, सेस्मिक ब्लास्ट। तो या तो अपन ने फाइनली उसको वन शॉट कर दिया। लेट्स गो, अपन इतना लेवल अप तो हो गए कि सामने वाले को वन शॉट कर सकें। ओके तो मैं अभी बुलाता हूँ अपने रेंगार को। आई थिंक सो उसके पास कोई वाटर अटैक होगा, मेरे को ऐसा काइंड ऑफ फील आ रहा है, तब होना तो चाहिए, अब नहीं हुआ तो बात अलग है। ओके इसके पास भी वही है रेंगाफर, भाई साहब copy cat or what. Okay so सबसे पहले अपने पास गीगा ब्लास्ट है, तो गीगा ब्लास्ट से चालू करते हैं, देखते हैं कि इसको अपन वन शॉट कर पाते हैं, नहीं हुआ। ओके तो उसने भी गीगा ब्लास्ट किया same, but I think so अपने को ज़्यादा डैमेज नहीं होगा बिकॉज अपना लेवल ज़्यादा है। वो भाई साहब ट्वेंटी एट का है वो और मैं थर्टी फाइव का, फिर भी उसका डैमेज काफ़ी अच्छा दिया मेरे को, तो यह कह सकते हैं। सो फिजिकल अटैक करते हैं, dive, I think so dive से इसका काम हो जाना चाहिए, नहीं बच गया भाई साहब। ओके शॉक, वैसे मैं एयर टाइप हूँ तो मेरे पास शॉक इफेक्ट तो नहीं होगा, बट ठीक है। तो लेंस से इसका काम हो जाना चाहिए, बट मैंने मिस कर दिया भाई साहब। ये मिस क्यों कर दिया भाई, लेंस मरने का है क्या तेरे को, हैं? ओके तो अपने को वाटर स्क्विट अटैक करते हैं जिससे फाइनली ये मारा गया। ओके तो उसका नेक्स्ट वही फायर वाला ही होगा क्योंकि इसके पास और कोई क्रू है नहीं, तो ये अपने फैबी को ही बुलाएगा। तो मैं नहीं चेंज करना चाहता बिकॉज मेरे पास इसमें वाटर टाइप अटैक स्क्विट है और मेरे को पहले हील की ज़रूरत है, तो पहले मैं रिगेन कर लेता हूँ, अपने आप को फुल कर लेता हूँ या।
तो ओके स्लाइंस कर रहा है जिससे मेरे को ब्लीड चालू हो गई। भाई ये वो अटैक हमेशा ही करता है, ये बहुत ज़्यादा दिमागदार लौंडा है, मतलब हमेशा स्लाइंस अटैक करता ही करता है। ओके तो स्क्विड से उसको काफ़ी अच्छा डैमेज हुआ बिकॉज वो फायर टाइप है। तो आई थिंक सो आप इससे ईजिली जीत पाएंगे बिकॉज अपने काफ़ी ज़्यादा क्रू जिंदा हैं और ये अपने सामने अभी फ़िलहाल के लिए चाय कम पानी हो गया बिकॉज अपने पास वाटर अटैक है और वो फायर है, तो ऑफकोर्स कमज़ोर तो है ही है वो, जैसा अपने को मास्टर ने बताया था। मतलब या क्योंकि हर एलिमेंट टाइप के पास कमज़ोरी होती है बस नॉर्मल को छोड़ के। सो या अपने पास 145 एक्सपीरियंस, लेट्स गो। तो अपना हो गया लेवल अप 36 रेंगीफर, जो भी अजीब सा नाम है इसका, 36 लेवल का स्टॉपी पेड। और ओके नाजा भी 164 एक्सपीरियंस उठा लिया। तो आपने फाइनली अपने सेकंड बंदे को भी हरा लिया। That's my role model. Okay तो बोलता है कि मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। ऑफ कोर्स भाई साहब, मतलब या तो मेरा फ़ैन है तो मेरे तेरे को हराऊंगा ही, मतलब कि और फ़ैन बना रहे। That was the shocking match. Okay तो बोलता है काफ़ी ज़्यादा मतलब ख़तरनाक मैच था। ऑफकोर्स ख़तरनाक था। Get it या my crew are not good enough to are they. Okay तो बोलते हैं मेरे क्रू इतने भी बढ़िया नहीं है। सही कहा मैंने, ऑफकोर्स सही कहा, मतलब तेरे को लेवल अप की ज़रूरत है, बस तेरा वो फ्रॉटी को अपने टीम से निकाल दे, वो मेरी वाट लगा सकता है इसलिए। I am wasting your time. Okay तो बोलता है कि मैं सिर्फ तुम्हारा टाइम बर्बाद कर रहा हूँ। ऑफकोर्स कर रहा है। I was wasting your time. हाँ भाई कितनी बार वही बोलेगा, I know that. Okay unless wait no. Okay रुको क्या, you tell me if I bothering you right. Okay तो बोलता है कि तुम मुझे कह सकते हो कहीं मैं तुमको परेशान कर रहा हूँ कर रहा हूँ तो ऑफकोर्स तू कर रहा है। Please don't hate me. Okay तो बोलता है कि तुम मुझसे ना नफरत मत करना, बट मैं करूँगा बिकॉज तूने काफ़ी ज़्यादा परेशान किया है। I know I come back with some cool crew to show you. Okay तो बोलता है कि हाँ मैं जानता हूँ मैं दोबारा आऊँगा और एक बढ़िया बढ़िया क्रू पकड़ के इस बार और फिर तुमको दिखाऊंगा। ओके भाई साहब बेस्ट ऑफ लक फिर उसके लिए, मतलब बढ़िया क्रू पकड़ने के लिए। Maxwell please go your stretching. हाँ भाई सब जा रहा हूँ भाई साहब, वही सेम डायलॉग मारता है हर बार। Oh no go easy on me. Okay तो बोलती है ओ ये तो वही लौंडिया है ना, तभी तो बोल रही है, मतलब या माफ़ करना मैं मेरे ऊपर मतलब क्या बोलते हैं आराम मतलब रहम दिखाना, गो इजी ऑन मी मतलब यही होता है रहम दिखाना। This is the last match of competition. I know sir last match है, winning this match will be net you the prize. Okay तो इस मैच जीतने के बाद हमें प्राइज मिलेगा। Good luck now prepare yourself. हाँ भाई सब तैयार हूँ, 3 2 1 लेट्स गो। तो देखते हैं कि ये लौंडिया कितनी पावरफुल है, मतलब क्या पता वो डरने की एक्टिंग कर रही है, उसे फावड़ा लेके आई है, मतलब अपन मतलब ये हार गई तो अपने को फावड़े से मार सकती है, तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है अपने लिए, बट ठीक है। सो अपने पास है फ़िलहाल के लिए आ, ये आ, क्या बोलते हैं स्टैम्प पॉड, उसे मैं इसका हमेशा नाम भूल जाता हूँ, बट ठीक है। तो स्टैम्प पॉड अपना पैरालाइज हो गया, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया, तो यह अपना अल्टीमेट अटैक मिस हो गया, बट वापस हम लोग दोबारा ट्राई करेंगे। ओके पाउंड भाई तेरे पाउंड से मेरे को कुछ नहीं होने वाला। ओके मैसिव ग्रे मिस हो गया भाई साहब, ये क्या चल रहा है। Okay leaf cannon, I think so leaf cannon तो पड़ना चाहिए। Okay thank God leaf cannon तो पड़ा कम से कम।
बट लीफ कैनन इसके ऊपर वीक क्यों बता रहा है, मतलब वो इलेक्ट्रिक टाइप है तो ठीक है। नट क्रैकर से I think so उसकी वाट लग जानी चाहिए। ओके नट क्रैकर से ठीक ठाक डैमेज हुआ, कुछ खास नहीं हुआ बट ठीक है। ओके तो अपने पास अभी कोई ऐसा अटैक है नहीं जिसको मार पाए, तो अपने को हीलिंग ही के पास जाना पड़ेगा, तो हीलिंग करते हैं फटाक से। Okay shed skin let's go. तो अपना काम हो गया हील करके। वैसे ही अपने को वैसे भी नहीं हरा पाती, उसके शकल से ही लिखा था, बट ठीक है। तो ग्रेव मैश करते हैं, ग्रेव मैश से अपना काम हो जाएगा, मतलब मैश ग्रेव, ग्रेव मैश जो भी कहो इसको। ओके तो हम लोग ने फाइनली एक बंदे को उसके हरा लिया, उसके पास दो था तो अपना उसके पास एक ही बचा है। ओके तो अगला क्या है, अगला भी वही बिल्ला है क्या इसके पास? ओके तो अगला भी उसके पास सेम ही है, ठीक है। तब तो काफ़ी ईजी होगा इसको हराने में, क्योंकि नट क्रैकर से इसका काम बन जाना चाहिए। उसके इसके इलेक्ट्रिक कैनन ने कुछ खास हमला तो नहीं किया, बट उसके पहले अटैक की वजह से मैं पैरालाइज हूँ, बट ठीक है। नट क्रैकर इसकी अच्छे से वाट लगा रहा है। वैसे मेरे पास फायर अटैक है, बट ये इलेक्ट्रिक टाइप है ना, तो इसके ऊपर इफेक्ट नहीं होगा, बट ठीक है फिर भी मैं बदल के देखता हूँ, एक बार ट्राई मारता हूँ, क्या पता इफेक्ट हो जाए। तो फर्नेस को बुलाते हैं। ओके फर्नेस लेट्स गो, देखते हैं फर्नेस तेरे पास क्या एबिलिटी है। वैसे इसने भी काफ़ी बढ़िया बढ़िया अटैक सीखे हैं। तो सबसे पहले फ्लेम थ्रोवर से चालू करते हैं, मतलब ये अटैक भी काफ़ी बढ़िया डैमेज देता है, जैसे तुम लोग ने देखा वाट लगा दिया मतलब लगभग उसकी। वैसे हम लोग का लेवल भी ज़्यादा है तो या कह सकते हैं, वैसे इसका मैंने लेवल नहीं देखा। ओके ट्वेंटी सेवन, तो काइंड ऑफ अपने सामने कमज़ोर है, बट ठीक है। तो स्क्वाड से इसका काम हो जाएगा, तो कह सकते हैं ईजी पीजी विन, मतलब यह काफ़ी ज़्यादा ईजिली अपन जीत गए। ओके तो हम लोग ने जिन को भी हरा दिया। How was I suppose to beat the क्या प्लांट क्या प्लांट एरिना चैंपियन। ओके तो बोलती है मैं कैसे भला प्लांट एरिना के चैंपियन को हरा सकती थी। वैसे इसकी बात में दम है, मतलब या ऑफकोर्स मैं चैंपियन हूँ तो कैसे हरा सकती है। Jin party now you can add क्या carbon arena champion in your list, क्या ऑल कंप्लीट। ओके तो अब तुम अपने कार्बन एरिना मतलब अपने लिस्ट में कार्बन एरिना भी डाल सकती हो, मतलब उस लड़की को कह रहे हैं हम लोग, मतलब या ये लड़की हमको कह रही है, हाँ जिन पार्टी मतलब जिन कह रही है हम लोग को। ओके तो मतलब इसको पता नहीं था, आई थिंक अपन ने कार्बन एरिना भी हराया है, बट इसको अब फाइनली पता चल गया होगा। तो आपने इलेक्ट्रोमेट्रो और कार्बन और प्लस प्लांट एरिना हरा दिया, मतलब तीन एरिना हरा दिया और तीन एरिना और बचा है। Okay ladies and gentleman, I क्या present you to our new champion Maxwell who preserve the thought of matching come out of the top. Okay तो मैक्सवेल जो पूरे खतरनाक मैचों के बीच में टॉप पे आया, as a promise here your reward. Okay तो शॉक लिंक, ओके तो shock link I think so thunder type या इलेक्ट्रिक टाइप क्रू पकड़ने में आसान होता होगा।
Feel free you stop any challenge of arena again later. Okay, तो बोलता है कि फील फ्री तुम दोबारा आके एरिना में बैटल कर सकते हो। या सर ज़रूर करेंगे, बट फिलहाल के लिए हमें मतलब जाना है और अपने क्रू को हील करना है और हमें आगे बढ़ना है हमारे डैड के खोज में, जो अभी तक बिल्कुल भी नहीं पता चला कि हमारे डैड के बारे में क्या चल रहा है और ना ही वो मतलब ईवल ऑर्गेनाइजेशन हमें मिली। मतलब अभी तक तो हम लोग बस अपना मज़ा ही कर रहे हैं, मतलब ज़िंदगी की मौज ही ले रहे हैं, अपने डैड के बारे में कुछ ढूंढे उन्हें नहीं, ना उस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कुछ पता चला। तो क्या करते हैं, आज का एपिसोड इधर ही एंड करते हैं। आई होप ये एपिसोड तुम लोग को पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक मार देना, चैनल पे नए आए हो और ऐसे ही एपिसोड्स देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब भी मार लेना। तो आज के एपिसोड में बस इतने, अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, सयोनारा, और फिर मिलेंगे दोबारा।